स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास ग्यारह के रसायन विज्ञान अभ्यास पाँच में आज हम लोग पढ़ेंगे क्रांतिक ताप क्या है, क्रांतिक आयतन क्या है, क्रांतिक दाब क्या होता है, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो क्रांतिक ताप की परिभाषा क्या है, बहुत ही आसान परिभाषा है। बस थोड़ा सा आप सभी विद्यार्थी वीडियो पर जब ध्यान दीजिएगा तो आपको परिभाषा क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो क्रांतिक दाब है मतलब गैस का वह ताप होता है जिसके ऊपर कितना हूँ भी ऊंचा अगर दाब बढ़ाया जाएगा परंतु गैस जो है द्रवित नहीं होता है, ऐसे दाब, ऐसे ताप को क्या कहा जाएगा, क्रांतिक ताप कहा जाता है। तो अब यहाँ परिभाषा को लिख लीजिए। तो परिभाषा है गैस का वह ताप, लिखेंगे यहाँ पर गैस का वह ताप, वह ताप जिसके ऊपर, जिसके जिसके ऊपर गैस का वह ताप जिसके ऊपर कितना भी, कितना भी उच्च दाब, कितना भी उच्च दाब, दाब बढ़ाया जाए, बढ़ाया जाए, परंतु, परंतु गैस द्रवित, परंतु गैस क्या हो, द्रवित, द्रवित मतलब लिक्विड, द्रवित नहीं होती हैं, नहीं होती हैं, होती हैं, उसे क्या कहते हैं, उसे क्रांतिक ताप कहते हैं, उसे क्रांतिक ताप कहते हैं, कहते हैं। कितना आसान है, कहेंगे गैस का वह ताप जिसके ऊपर कितना भी ऊंच दाब बढ़ाया जाए, मतलब दाब को कितना हो बढ़ा जाएगा परंतु जो है गैस जो होगा वह द्रवित नहीं होती हैं, उसे क्या कहते हैं, क्रांतिक ताप कहा जाता है। अब यहाँ पे जो है जो गैस जो है वह द्रवित मतलब लिक्विड के रूप में नहीं बन पाती हैं, उसे क्या कहते हैं, उस ताप को जो ताप लगाया जाता है जिसके द्वारा जो है ऊंच दाब बढ़ाया जाए परंतु गैस क्या हो, द्रवित नहीं हो, उसे क्रांतिक ताप कहते हैं। इसे लिख लेंगे यहाँ पर, इसे टीसी से प्रदर्शित करते हैं। किससे? टीसी से प्रदर्शित करते हैं। क्रांतिक ताप को किससे प्रदर्शित करते हैं? तो टीसी से प्रदर्शित करते हैं, टीसी से प्रदर्शित करते हैं। कितना आसान है। तो परिभाषा भी समझ में आ गया होगा। तो पहले आप सभी विद्यार्थी इस परिभाषा को अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कीजिए, दो बार पढ़िए, आपको परिभाषा क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो अब हम लोग पढ़ेंगे क्रांतिक आयतन क्या है, क्रांतिक आयतन की परिभाषा क्या है। तो क्रांतिक ताप, अब क्या आ गया, क्रांतिक आयतन आ गया। बस थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसका भी परिभाषा क्या होगा, याद हो जाएगा। तो कहेंगे क्रांतिक ताप पर एक मोल गैस का आयतन क्रांतिक आयतन कहते हैं। क्या कहेंगे? क्रांतिक ताप पर एक मोल जो गैस होता है उस गैस का जो आयतन है वह क्रांतिक आयतन कहते हैं। इसे वी सी से क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। तो अब यहाँ लिख लेंगे क्रांतिक, क्रांतिक ताप पर, किस ताप पर? क्रांतिक ताप पर, ताप पर एक मोल, एक मोल, एक मोल गैस का, एक मोल गैस का, एक मोल गैस का, का आयतन, एक मोल गैस का जो आयतन है उस आयतन को क्या कहेंगे? आयतन, क्रांतिक आयतन, क्रांतिक आयतन, क्रांतिक आयतन कहते हैं, कहते हैं। इसे, इसे वी सी से प्रदर्शित करते हैं। किसे? वी सी से प्रदर्शित करते हैं, से प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। कितना आसान है। कहेंगे क्रांतिक ताप पर एक मोल गैस का आयतन, मतलब क्रांतिक ताप पर एक मोल का गैस का क्या हो, आयतन होता है, तो उस आयतन को क्या कहा जाता है, क्रांतिक आयतन कहते हैं। इसे वी सी से प्रदर्शित करते हैं। अब यहाँ लिखेंगे क्रांतिक दाब। क्रांतिक दाब क्या है, क्रांतिक दाब की परिभाषा क्या है? तो यह क्रांतिक ताप, क्रांतिक आयतन और क्रांतिक दाब, ये तीन परिभाषा जो है बहुत ही आईएमपी है। तो इन तीनों परिभाषा को अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और इसे ज़रूर पढ़िए दो बार, आपको क्या होगा, परिभाषा जो है याद हो जाएगा। तो अब यहाँ क्रांतिक दाब का मतलब होता है क्रांति, जैसे ऊपर हम लोग क्या पढ़े थे, क्रांतिक ताप पर एक मोल गैस का, तो अब यहाँ लिखेंगे क्रांतिक ताप पर किसी गैस को द्रवित करने के लिए लगाया गया दाब को, माने जो गैस को अगर द्रवित किया जाता है मतलब लिक्विड में बदला जाता है, तो जो लगाया गया जो दाब होता है उस दाब को क्या कहा जाता है, क्रांतिक दाब कहा जाता है। तो लिखेंगे क्रांतिक ताप पर, क्रांतिक ताप पर किसी गैस, क्रांतिक ताप पर किसी गैस, किसी गैस को द्रवित करने में, क्या करने में, द्रवित करने में, द्रवित करने के लिए, द्रवित करने के लिए, के लिए लगाया गया, लगाया गया, लगाया गया दाब को, लगाया गया दाब को क्या कहते हैं, दाब को क्रांतिक दाब कहते हैं, क्रांतिक दाब कहते हैं, दाब कहते हैं। कितना आसान परिभाषा है, दो बार पढ़िएगा तो आपको परिभाषा क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो क्रांतिक दाब पर किसी गैस को द्रवित करने के लिए लगाया गया दाब को क्या कहते हैं, क्रांतिक दाब कहते हैं। इसे, इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, तो इसे पीसी से प्रदर्शित करते हैं, पीसी से प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। तो समझ में आ गया होगा कि क्रांतिक ताप क्या है और क्रांतिक आयतन क्या है और क्रांतिक दाब क्या है। तो ये तीनों का जो है परिभाषा अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट किए कर लीजिए। अब हम लोग पढ़ेंगे गैसों का द्रवण। गैसों का द्रवण से आप क्या समझते हैं, अब इनके बारे में भी समझ लेते हैं। तो अब यहाँ हेडिंग लिख लेंगे गैसों का द्रवण। अब गैसों का द्रवण से क्या समझते हैं, गैसों का द्रवण मतलब गैस का जो लिक्विड का मतलब क्या है, तो गैसों का द्रवण। और गैसों का द्रवण कैसे बनता है अब यहाँ पर भी समझ लेंगे। तो गैसों का द्रवण का मतलब किसी गैस को द्रव अवस्था में परिवर्तित करना गैसों का द्रवण कहलाता है। कितना आसान है, किसी गैस को किस अवस्था में, गैस को द्रव अवस्था में बदलने की क्रिया ही क्या कहलाता है, गैसों का द्रवण कहलाता है। तो यहाँ परिभाषा इसका लिख लेंगे, किसी गैस, किसी गैस किसी गैस को किसी गैस को द्रव अवस्था में, किसी गैस को किस अवस्था में? द्रव अवस्था में परिवर्तित, द्रव अवस्था में क्या करेंगे? परिवर्तित, द्रव अवस्था में परिवर्तित करने, दर, परिवर्तित करने या करना लिख सकते हैं। किसी गैस को द्रव अवस्था में परिवर्तित करना गैस का द्रवण कहलाता है। क्या कहलाता है? गैसों का द्रवण कहलाता है। गैसों का द्रवण कहलाता है। दो लाइन की परिभाषा है, दो लाइन की जो कहा जाता है परिभाषा है, तो परिभाषा जो है दो बार पढ़िएगा तो याद हो जाएगा। किसी गैस को द्रव अवस्था में, मतलब गैस को याद रखिएगा, किसको? गैस को द्रव अवस्था में परिवर्तित करना गैसों का द्रवण कहलाते हैं। अब ये कैसे बनता है, मतलब गैसों का द्रवण कैसे किया जा सकता है, तो यहाँ लिख सकते हैं कि गैस का द्रवीकरण करने के लिए जो अंतरा आणविक दूरी को क्या कर दिया जाता है, कम किया जाता है, जिससे गैस के अणु जो होते हैं वह एक दूसरे के अधिक समीप आप आ करके वह किस अवस्था में हो जाएंगे, द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं। मतलब ये द्रव अवस्था में गैस कैसे परिवर्तित होते हैं, तो अब यहाँ पे लिख सकते हैं गैस का, गैस का द्रवीकरण, गैस का जो है द्रवीकरण करण करने के लिए, करने के लिए माने गैस का जो है द्रवीकरण जब किया जाता है कैसे होता है, तो द्रविक द्रवीकरण करने के लिए अंतरा आणविक, अंतरा आणविक क्या कहेंगे, अंतरा आणविक, अंतरा आणविक दूरी को, दूरी को, दूरी को क्या किया जाएगा, कम किया जाता है। अंतरा आणविक दूरी को कम किया जाता है, कम किया जाता है। जो अंतरा आणविक दूरी होता है, जो गैसों के अंदर जो अंतरा आणविक दूरी होता है, वह दूरी को क्या कर दिया जाता है, कम किया जाता है, जिससे, जिससे गैस के अणु, जिससे गैस के अणु, गैस के अणु एक दूसरे के समीप, एक दूसरे के समीप, एक दूसरे के क्या होते हैं, समीप आ करके, समीप आ करके आ करके मतलब जो गैस का जो अणु होते हैं वह एक दूसरे के क्या होते हैं, समीप आ करके, और ये क्या हो जाते हैं, द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं। द्रव अवस्था में क्या होते हैं, द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं, परिवर्तित हो जाते हैं, हो जाते हैं। बस खड़ी पाई कर दीजिए। तो समझ में आ गया होगा कि जो किसी द्रव को द्रव अवस्था में जब परिवर्तित करते हैं तो गैसों का क्या कहलाता है, द्रवण कहलाता है। और गैस का द्रवीकरण करने के लिए क्या किया जाता है, अंतरा आणविक दूरी को कम कर दिया जाए, और जिससे गैस के अणु जो क्या होंगे, एक दूसरे के समीप आ जाएंगे और वह क्या हो जाएंगे, द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाएंगे। तो समझ में आ गया होगा कि गैसों का द्रवण कैसे किया जाता है। तो इसे अपने कॉपी में ज़रूर नोट कर लीजिए। तो आज का पढ़ाई कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। यदि चैनल पर आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो आज का पढ़ाई जो रहेगा इतना ही रहेगा। तो अब मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।